हेलो स्टूडेंट, तो जो प्रोटोजोआ की चार मेन क्लासेज हैं उनके जो एडिशनल और मेंबर्स हैं उनके बारे में पढ़ना है। तो प्रोटोजोआ की ओवरऑल फोर क्लासेज हैं और ये किसके बेस पे डिस्क्राइब हैं? On the basis of locomotory organ, कि उनके अंदर लोकोमोटरी ऑर्गन कौन है। तो जैसे फर्स्ट ग्रुप था अमोइबॉइड ग्रुप, उनमें सूडोपोडिया फॉर्मेशन हो रही थी। सेकंड था जिसमें ट्रेपेनोसोम आ रहा था फ्लैजिलेट, तो उनमें फ्लैजिला लोकोमोटरी स्ट्रक्चर था। पैरामीशियम था, उसमें सीलिएट, सीलिया बोल रहे थे, सीलिया जो मूवमेंट करा रहे थे। और लास्ट था स्पोरोजोन, जिनके अंदर स्पोर लाइक स्ट्रक्चर थे, लोकोमोटरी ऑर्गन अब्सेंट थे। तो उनके बेसिस पे वो on the basis of locomotory organ main चार क्लास हैं, फोर क्लासेज हैं। तो इनमें से फर्स्ट जो क्लास है वो कौन सी है? सार्कोडीना या राइजोपोडा। तो इसके अंदर जो अमीबा वाले मेंबर हैं वो सारे आते हैं इसके अंदर। तो इनका ये एक ब्रीफ व्यू है कि ये कैसे हैं, या तो फ्री लिविंग फॉर्म्स मिलेंगे, एक्वेटिक फॉर्म जैसे अमीबा है फ्री लिविंग फॉर्म, या फिर इसके इंडिविजुअल कैसे मिलेंगे, पैरासिटिक, जैसे एंट अमीबा है वो पैरासिटिक फॉर्म्स हैं। तो सार्कोडीना जो राइजोपोडा इनका ग्रुप है अमोइबोइड्स का, या तो फ्री लिविंग मेंबर्स हैं उसके अंदर या पैरासिटिक मेंबर्स हैं। अच्छा, फिर जो लोकोमोटरी ऑर्गन है इनके अंदर वो क्या है? Locomotion by different types of pseudopodia, कि सबके अंदर जब लोकोमोशन होगा तो कैसे होगा? सूडोपोडिया बनेगा, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, उसकी प्रोजेक्शन होगी और उस साइड बॉडी मूव करेगी, तो सूडोपोडिया फॉर्मेशन होगी इनमें। ओवरऑल जो बॉडी है इनकी वो कैसी मिलेगी? निक मिलेगी या किसी किसी के अंदर हार्ड सेल डिपॉजिट मिलेगी उनके आउटर सरफेस पे, ये भी उनका करेक्टरिस्टिक फीचर है। उसके अलावा जो रिप्रोडक्शन है वो कैसे है, मेनली कौन सा ये ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, और ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे फॉलो हो रहा है इनके अंदर? सिंपल फिजन से फॉलो हो रहा है, बाइनरी फिजन होने लग रहा है सिंपल। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो फॉर्म्स हैं वो इसके अंदर अब्सेंट रहती हैं। तो बस ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, बाइनरी फिजन। तो ये इनके बेसिक करेक्टर हैं कि फ्री लिविंग मेंबर्स भी हैं अमीबा वाले ग्रुप में, सार्कोडीना राइजोपोडा में, और पैरासिटिक फॉर्म्स भी हैं। लोकोमोटरी स्ट्रक्चर उनके अंदर कौन मिलेगा? सूडोपोडिया की फॉर्मेशन मिलेगी, सूडोपोडिया की प्रेजेंस मिलेगी। बॉडी है वो नेक मिलेगी या आउटर कवरिंग भी मिल सकती है सेल की फॉर्म में, हार्ड स्ट्रक्चर की फॉर्म में। मेन जो रिप्रोडक्शन है वो कौन सा ही फॉलो होगा? ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फॉलो होगा, और जो कैसे टेक प्लेस कर रहा है? बाइनरी फिजन से टेक प्लेस कर रहा है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन उनमें क्या मिलेगा? अब्सेंट मिलेगा। अब आ रहा है कि इनके मेंबर्स कौन कौन से हैं इस ग्रुप के अंदर। तो सबसे पहले मेंबर एक कौन है? अमीबा। उसका फीचर क्या है कि वो क्या बनाएगा? फिंगर लाइक सूडोपोडिया फॉर्मेशन करता है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बनाता है सूडोपोडिया, किसके लिए? लोकोमोशन के लिए भी और फूड को एनगल्फ करने के लिए भी। और उस फिंगर लाइक सूडोपोडिया को इनके अंदर क्या बोलते हैं? लोबोपोडिया। उनको क्या बोलते हैं उन स्ट्रक्चर्स को? लोबोपोडिया, लोब लाइक स्ट्रक्चर है वो। तो अमीबा में ये प्रेजेंट रहेगा और ये फ्री लिविंग फॉर्म्स है। इसके बाद दूसरी आती है एंटअमीबा हिस्टोलिका। तो एंटअमीबा हिस्टोलिका ये इनकी कैसी फॉर्म है? पैरासिटिक फॉर्म है। ये वाली कैसी फॉर्म है?
पैरासिटिक। तो ये क्या कोज करती है? अमीबिक डिसेंट्री कोज कर देती है ये वाली अमीबिक डिसेंट्री। तो उसमें क्या है कि वो इंटेस्टाइन वाले पार्ट में कि हम अगर कॉन्टेमिनेटेड फूड, कॉन्टेमिनेटेड वाटर है वो कंज्यूम कर रहे हैं तो इंटेस्टाइन वाले पार्ट में रीजन में इन्फेक्शन कर देती हैं, तो एब्डोमिनल पेन चालू हो जाता है, ब्लीडिंग चालू हो जाती है, तो वो सब। तो अमीबिक डिसेंट्री जिसमें इन्फेक्शन कैसे होगा? Through contaminated food and water. ऐसा फूड या ऐसा वाटर इनटेक कर रहे हैं जो कॉन्टेमिनेटेड है किसके साथ? एंटमीबा हिस्टोलिका की, उसके अंदर प्रेजेंस है एंटमीबा हिस्टोलिका की, तो वो आ, अपनी इंटेस्टाइन में आके ग्रो करने लग जाएगा और अमीबिक डिसेंट्री कोज करेगा। तो ये पैरासिटिक फॉर्म है एंटमीबा हिस्टोलिका। तीसरी आती है एंटमीबा जिंजिवेलिस, ये वाली फॉर्म। तो ये एक्चुअली में क्या करती है, ये इंक्रीज कर देती है इन्फेक्शन ऑफ पायरिया। कि अपने नॉर्मली पायरिया हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है गम्स एरिया में जो अपने टीथ के पास में है, तो उनमें इन्फेक्शन होने लग जाएगा, ब्लीडिंग होने लग जाएगी। तो एक्चुअली तो वो किसकी वजह से होती है? ट्राइकोमोनास टाइनेक्स की वजह से। लेकिन अगर वो इन्फेक्शन हो रहा है तो उसको और कौन इंक्रीज कर देगा? ये वाला एंटमीबा जिंजिवेलिस इंक्रीज कर देगा उस वाले पायरिया के इन्फेक्शन को। तो ये भी पैरासिटिक फॉर्म्स है इसकी, एंटमीबा जिंजिवेलिस। उसके बाद आता है एंटमीबा कोलाई। तो ये वाला एंटमीबा कोलाई कहाँ मिलता है, ये कहाँ ग्रो कर रहा होता है? अपने इंटेस्टाइन के पार्ट में। इंटेस्टाइन कौन सी? लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट में, कोलोन रीजन में ग्रो कर रहा होता है एंटमीबा कोलाई। तो ये भी हमारे अंदर प्रेजेंट रहता है इंटेस्टाइनल वाले पार्ट में। उसके बाद आता है एक्टिनोफ्रीज। एक्टिनोफ्रीज क्या रहते हैं? इनको सन एनिमल क्यूल्स भी बोलते हैं इनको। और इनके अंदर भी ऐसे बॉडी में सूडोपोडिया प्रेजेंट होते हैं, ऐसे आउटर साइड में सूडोपोडिया बनते हैं इनके अंदर। बट वो सूडोपोडिया के अंदर ये क्या रहते हैं, हार्ड एक्जियल फिलामेंट्स प्रेजेंट होते हैं इनके अंदर ऐसे। तो उन हा, जो हार्ड फिलामेंट्स बनेंगे इनके अंदर उनको क्या बोलते हैं, एक्जोपोडिया। तो सूडोपोडिया तो हैं बट वो स्पोर्ट हैं, स्पोर्टेड हैं किससे, हार्ड स्ट्रक्चर से, एक्जियल फिलामेंट से, तो उनको क्या बोलते हैं, एक्जोपोडिया। तो इसके ऐसे भी मेंबर हैं जो ये cell like structure, hard structure रख रहे हैं, उसके अलावा नॉर्मल बॉडी नेक्ड है जिनकी, वो भी प्रेजेंट है। तो फ्री लिविंग फॉर्म्स भी हैं, अमीबा जिसमें सूडोपोडिया बनेगा उसको क्या बोलेंगे, लोबोपोडिया। लोबोपोडिया बनेगा फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जो लोकोमोशन में भी हेल्प कर रहा है और फूड एनगल्फ करने में भी हेल्प कर रहा है। दूसरा एंटमीबा हिस्टोलिका, वो कैसी फॉर्म है, पैरासिटिक फॉर्म्स है, जो कौन सी मेन डिजीज कोज करेगी, अमीबिक डिसेंट्री कोज करेगी, जिसमें इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन हो जाएगा, एब्डोमिनल पेन स्टार्ट हो जाएगा, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी। और इन्फेक्शन कैसे होगा, through contaminated food and contaminated water, उसके कंज्यूम कर रहे हैं तब ये होने का चांस है। उसके अलावा एंटम एंटमीबा जिंजिवेलिस, वो क्या करती है, पायरिया का अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो उसको और ज़्यादा इंक्रीज कर देगी। और एक्चुअल वो कौन कर रहा होता है, ट्राइकोमोनास टाइनेक्स, ये एक दूसरी दूसरा प्रोटोजोन है जो ये डिजीज़ करता है, ट्राइकोमोनास।
उसके बाद आता है एंटामीबा कोलाई, जो अपने कोलोन रीजन में मिलता है, इंटेस्टाइन के, लार्ज इंटेस्टाइन के कोलोन रीजन में मिलता है, वहाँ ग्रो करता है। उसके अलावा एक्टिनोफ्रीज, एक्टिनोफ्रीज को सन एनिमल क्यूल्स भी बोलते हैं। और इनका जो सूडोपोडिया है वो किससे सपोर्टेड रहता है, एक्जियल फिलामेंट से सपोर्टेड रहता है, उनको क्या बोलते हैं, एक्जोपोडिया बोलते हैं। तो ये वाला फर्स्ट ग्रुप है सार्कोडिना या राइजोपोडा, जिसके अंदर ये डिफरेंट मेंबर्स आ रहे हैं। इसके बाद जो दूसरा ग्रुप आता है वो कौन है, मेस्टिगोफोरा, या इनको क्या बोलते हैं, फ्लैजिलेटा। तो ये वो मेंबर्स हैं जो क्या बियर करेंगे, कौन सा लोकोमोटरी स्ट्रक्चर रखेंगे, फ्लैजिला। वो राइजोपोडा क्या रख रहे थे, जो भी पोडिया स्ट्रक्चर थे, सूडोपोडिया बन रहा था, एक्जोपोडिया बन रहा था, वैसे स्ट्रक्चर थे। और फ्लैजिलेटा के अंदर फ्लैजिला की प्रेजेंस मिलेगी। तो इसके मेंबर्स भी कैसे होंगे, फ्री लिविंग फॉर्म्स भी हैं, एक्वेटिक फॉर्म्स, और साथ साथ में पैरासिटिक फॉर्म्स भी हैं। और इनके अंदर मेन लोकोमोटरी स्ट्रक्चर कौन है, लोकोमोशन कैसे होगा भाई, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, कौन की इसकी प्रेजेंस है, फ्लैजिला प्रेजेंट मिलेगा। और इनकी जो बॉडी है आउटर कवरिंग वो किसकी बनी मिलेगी, कवर्ड रहेगी बॉडी किससे, एक कवरिंग से, पेलिकल, उससे उनकी बॉडी कवर रहेगी। और मेनली इनके अंदर भी कौन सा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन ही फॉलो हो रहा है, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फॉलो होएगा और सिंपली बाई बाइनरी फिजन इनके अंदर हो रहा होगा। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाली फॉर्म्स इनके अंदर भी अब्सेंट रहती है, उसमें भी सार्कोडिना राइजोपोडा में भी अब्सेंट रहती है। फिर है इनका एक मेंबर है कौन, प्रोटीरोस्पोंजिया। ये प्रोटीरोस्पोंजिया जो मेस्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा का जो मेंबर है, ये क्या कैसे काम करता है, एज ए कनेक्टिंग लिंक। किसके इन बिटवीन कनेक्टिंग लिंक, इधर तो ये प्रोटोजोआ, और जब एनिमल्स आएंगे, एनिमल किंगडम है, तो एनिमल किंगडम में पहला फाइलम कौन सा आता है, पोरीफेरा, स्पॉन्जेज आते हैं उसके अंदर। तो इनका एक ग्रुप है टीरोस्पोंजिया, उसमें कुछ कैरेक्टर तो किसके हैं, प्रोटोजोआ के जैसे, कुछ कैरेक्टर किसके जैसे हैं, पोरीफेरा के जैसे, जो एनिमल किंगडम का पहला फाइलम है। तो एक्चुअली में ये प्रोटोजोआ और एक साइड तो प्रोटोजोआ, एक साइड जो एनिमल किंगडम का पहला ग्रुप है, पहला फाइलम है पोरीफेरा, उनके बीच के दोनों के करेक्टर रख रहा है, तो उनके बीच का क्या बोला जाएगा, कनेक्टिंग लिंक। इसलिए बोलते हैं कि जो प्रोटोजोन्स हैं वो ज़्यादा किसके पास है, एनिमल्स के, इनमें एनिमल्स लाइक करेक्टर हैं एनिमल्स के। तो ये कनेक्टिंग लिंक की तरह काम करना, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये याद करना है, Proterospongia, connecting link between protozoa and Porifera. Porifera first phylum है एनिमल किंगडम का, तो ये फ्लैजिलेटा पार्ट में आता है, क्लास में आता है। उसके बाद सेकंड आता है लीशमैनिया डोनोवी, डोनोवेनी। तो लीशमैनिया जो रहता है वो कैसा रहता है, डाइमॉर्फिक, कि इसकी जो मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म्स हैं, बेसिक स्ट्रक्चर है, वो दो तरह के रहते हैं, दो फॉर्म्स रहती हैं, डाइमॉर्फिक स्ट्रक्चर रहता है। एंड ये पैरासिटिक फॉर्म रहती है, और कैसा पैरासिटिक है ये, पैरासाइट है ये, डाइजेनेटिक पैरासाइट। डाइजेनेटिक पैरासाइट का क्या मतलब है कि एक्चुअल में इसके कितने होस्ट होते हैं, टू।
कि ये ओवरऑल ग्रोथ करेगा अपनी, वो कितने होस्ट होंगे जिनकी बॉडी में ये सर्वाइव कर सकता है? टू। तो इसलिए कैसा होस्ट बोले जाएँगे, कैसे वो बोला जाएगा, ये कैसा पैरासाइट है? डाइजेनेटिक। कोई एक ही इंडिविजुअल एक ही ऑर्गेनिज्म की बॉडी में सर्वाइव कर पा रहा है, एक ही ऑर्गेनिज्म की में, उसको दूसरा होस्ट नहीं चाहिए, तो वो कैसा हो जाता है? मोनोजेनेटिक। बट ये लीशमैनिया है, ये कैसा है? डाइजेनेटिक पैरासाइट। और कौन सी डिजीज़ कोज करता है? काला आजार, या इसको क्या बोलते हैं? ब्लैक फीवर, या इसको डमडम फीवर भी बोलते हैं, या लीशमैनियासिस भी बोलते हैं। तो ये वाली ये डिजीज़ कोज करता है हमारे अंदर, ह्यूमंस के अंदर। तो एक होस्ट तो इसका कौन हो गया? ह्यूमंस हो गए कि हमारे अंदर डिजीज़ कोज कर रहा है। साथ साथ में दूसरा कौन है जो एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में इस प्रोटोजोआ को ट्रांसफ़र कर रहा होगा, तो वो जो एक ट्रांसमिशन में काम करेगा, कैरियर का काम करेगा, एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में डिजीज़ को पास ऑन कर रहा होगा, इस फ्लैजिलेटा को, इस प्रोटोजोआ को पास ऑन कर रहा होगा, तो वो इसका कैरियर कौन होता है? सैंड फ्लाई। तो सैंड फ्लाई का बायोलॉजिकल नेम है फेलोबोटोमस। तो वो इसके कैरियर का काम करती है, सैंड फ्लाई फेलोबोटोमस। तो उसके अंदर भी ये प्रेजेंट मिलेगा, बट डिजीज़ किसके अंदर कोज करेगा? ह्यूमंस के अंदर। तो एक तो ह्यूमन होस्ट हो गया, दूसरा सैंड फ्लाई इसका होस्ट है। तो कैसा पैरासाइट हो गया ये? डाइजेनेटिक पैरासाइट है। और दो इसकी मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स मिलते हैं, इसलिए डाइमॉर्फिक है। तो ये ब्लैक फीवर या काला आजार डिजीज़ करता है। इसमें क्या है? फीवर कंडीशन अराइज हो जाएगी, वेट लॉस होने लग जाएगा। काला आजार में क्या है? फीवर होने लग जाएगा, वेट लॉस, स्वेलिंग होने लग जाएगी लीवर में, swelling of liver, loss of appetite होने लग जाएगा, भूख नहीं लगेगी, और डार्कनिंग ऑफ स्किन हो जाएगी, और डायरिया की कंडीशन भी हो सकती है इसके अंदर। तो ये ओवरऑल सिम्टम्स दिखते हैं किसके अंदर? काला आजार के अंदर। तो ये लीशमैनिया फैलाएगा, कोज करेगा, और मेन इसका जिसके अंदर डिजीज कोज करेगा वो कौन है? ह्यूमंस। और इसका कैरियर कौन है जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट कर देगा? सैंड फ्लाई फेलोबोटोमस, वो फैलाएगा। इसके अलावा जो पहले भी पढ़ा था, इसका एक फ्लैजिलेटा का मेन मेंबर ट्रेपेनोसोमा गैम्बियंस। तो ये ट्रेपेनोसोमा गैम्बियंस भी कैसा पैरासाइट है? डाइजेनेटिक पैरासाइट की। ये इसके भी कितने होस्ट होंगे? दो, जिनकी बॉडी में सर्वाइव कर सकता है। डाइजेनेटिक पैरासाइट होगा ये। और क्या कोज करेगा, कौन सी डिजीज कोज करता है ये? स्लीपिंग सिकनेस कोज करता है, या इसको क्या बोल देते हैं? अफ्रीकन ट्रेपेनोसोमियासिस वो कोज करता है, या अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस कोज करता है ये ट्रेपेनोसोमा गैम्बियंस। तो ये भी फ्लैजिलेट बियरिंग होते हैं। और ट्रेपेनोसोमा के अंदर क्या सिम्टम्स दिखेंगे ये पहले भी डिस्क-, डिस्कस किया था, वही फीवर कंडीशन दिखेगी, हेडेक, एंजाइटी, स्लीपीनेस फील होएगा, स्लीपीनेस और स्वेटिंग। तो ये ट्रेपेनोसोमा गैम्बियंस में स्लीपिंग सिकनेस के अंदर सिम्टम्स दिखेंगे। तो अब हम बोल रहे हैं कि ये कैसा है, डाइजेनेटिक पैरासाइट। तो एक तो होस्ट हो गया जिसके अंदर डिजीज़ कोज कर रहा है, स्लीपिंग सिकनेस डिजीज़, वो तो ह्यूमंस में कोज कर रहा है, तो, तो वो होस्ट हो गया। दूसरा इसका कौन है, कैरियर, जो इसको ट्रांसमिट करेगा वन ह्यूमन टू अनदर, वो ट्रांसफ़र का काम करेगा। तो वो कौन होता है, त्सेत्से फ्लाई। त्सेत्से फ्लाई ट्रांसमिट कर देती है एक ह्यूमन से दूसरे के अंदर, और उसका बायोलॉजिकल नेम क्या है, ग्लोसिना। तो त्सेत्से फ्लाई या ग्लोसिना है जो इसका कैरियर है, जो इसको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करेगा। और डिजीज़ कौन सी कोज करेगा, स्लीपिंग सिकनेस, और उसके ये, ये सिम्टम्स दिखाई देंगे, और फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स है ये। उसके बाद अगला इसका मेंबर आता है गियार्डिया इंटेस्टाइनलिस। गियार्डिया इंटेस्टाइनलिस तो ये मेन कहाँ मिलता है, अगर कॉन्टेमिनेटेड वाटर सोर्स हो कहीं पे, उससे आ सकता है। तो ये मेनली क्या ही कोज करता है, अपने इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन करेगा, और मेनली कौन सी क्या हो सकता है, डायरिया की कंडीशन अराइज हो सकती है, या इसको क्या भी बोल देते हैं, गियार्डिएसिस, वो भी बोल देते हैं। और इन्फेक्शन कैसे होएगा, through contaminated food and water, कि हम ऐसा पानी पी रहे हैं या फूड कंज्यूम कर रहे हैं जो गियार्डिया जिसके अंदर प्रेजेंट है, तो ज़्यादा बेकार पानी हो, कॉन्टेमिनेटेड दूषित पानी हो, अगर वो हम पी रहे हैं तो उससे गियार्डिएसिस होने के चांस बन जाते हैं। तो उसमें मेन है कि इंटेस्टाइनल पार्ट में क्या हो जाएगा, इन्फेक्शन हो जाएगा। कौन सी कंडीशन अराइज होने की प्रोबेबिलिटी रहती है, डायरिया होने की। और कैसे फैलेगा, कॉन्टेमिनेटेड फूड और वाटर से ही फैलेगा। तो ये है गियार्डिया इंटेस्टाइनलिस। तो ये भी फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन है जो गियार्डिएसिस करेगा या डायरिया कंडीशन करेगा। और कैसे फैल रहा है, through contaminated food and contaminated water के कंज्यूम करने से फैल रहा है। इंटेस्टाइनल पार्ट में इन्फेक्शन होगा इसमें। इसके बाद इसका अगला मेंबर आता है फ्लैजिलेट्स का, ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस। ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस, तो इसका मतलब वेजिनेलिस में ही लिख रखा है कौन से रीजन में मिलेगा, फीमेल के, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के कौन से पार्ट में करेगा, इन्फेक्शन करेगा, वेजाइनल रीजन में। तो वेजाइनल पैरासाइट है ये of women that cause leucorrhoea disease. Leucorrhoea क्या कि उसमें ब्लीडिंग होनी स्टार्ट हो जाएगी, फ्लूइड डिस्चार्ज स्टार्ट हो जाएगा, वेजाइनल इन्फेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो वो वाली कंडीशन फीमेल्स में क्या बोली जाती है, ल्यूकोरिया बोली जाती है। इसमें ब्लीडिंग होने लग जाती है वेजाइनल रीजन में। तो ये वेजाइनल पैरासाइट, पैरासाइट है वुमेन में ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस। तो ये भी किसका मेंबर है, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स के अंदर, ये भी पैरासाइट है। उसके बाद आता है ट्राइकोनम्फा। तो ट्राइकोनम्फा जो है वो क्या है, सिम्बायोंट होता है। सिम्बायोंट मतलब किसी के साथ एसोसिएशन कर लेगा। तो सिम्बायोट कैसा एसोसिएशन होता है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन।
तो सिम्बायोटिक एसोसिएशन कैसा होता है, जिसमें दो, जो भी ऑर्गेनिज्म, दो ऑर्गेनिज्म इंटरेक्शन कर रहे हैं उसमें दोनों को क्या हो रहा हो, बेनिफिट हो रहा हो, दोनों प्लस में हो, दोनों को बेनिफिट हो रहा हो, सिम्बायोटिक एसोसिएशन। जैसे एल्गी फंगस करती हैं लाइकन में, माइक्रोराइजा होता है रूट्स ऑफ हायर प्लांट और फंगस के अंदर। तो ऐसे ही ट्राइकोनम्बा क्या करता है, ट्राइकोनम्बा सिम्बायोटिक एसोसिएशन करता है और ये कहाँ प्रेजेंट मिलेगा, इंटेस्टाइन में। किसके इंटेस्टाइन में, टर्माइट्स के इंटेस्टाइन में। तो टर्माइट्स वुड्स कंज्यूम करते हैं, तो उस वुड्स में जो सेलुलोज है उसके डाइजेशन में टर्माइट्स की कौन हेल्प करता है, कौन सा पैरासाइट हेल्प करता है, कौन सा प्रोटोजोन्स हेल्प करता है, ट्राइकोनम्फा। उनके कौन से पार्ट में मिलेगा, उनके इंटेस्टाइन में ग्रोथ करेगा। तो टर्माइट्स में और कॉकरोच के इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है कौन, ट्राइकोनम्फा। तो उनका पैरासाइट नहीं है बल्कि कैसा एसोसिएशन कर रहा है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन, जिसमें खुद ये भी फूड ले रहा है और उसमें साथ साथ किसके डाइजेशन में हेल्प कर रहा है, ब्रेकडाउन में हेल्प कर रहा है उस वुड के सेलुलोज का, टर्माइट्स के लिए, कॉकरोच के लिए। तो उनको भी फ़ायदा हो रहा है, फूड डाइजेशन अच्छे से हो रहा है। तो ये दोनों का फ़ायदे वाला एसोसिएशन है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। तो इसमें ये ज़्यादातर पैरासिटिक फॉर्म्स एग्जिबिट कर रही थी, मिल रही थी, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट एक याद करना प्रोटीरोस्पोंजिया, जो कनेक्टिंग लिंक बनाता है बिटवीन प्रोटोजोआ और एनिमल किंगडम का जो फर्स्ट पार्ट है पोरीफेरा। उसके अलावा लीशमैनिया था जो डिजीज कोज कर रहा था। उसके अलावा कालाजार जो डिजीज कोज कर रहा था लीशमैनिया। उसके अलावा ट्रेपेनोसोमा था, वो भी स्लीपिंग सिकनेस डिजीज कोज कर रहा था। उसके अलावा गियार्डिया, गियार्डिया इंटेस्टाइनलिस, वो भी गियार्डिया से किया डायरिया की कंडीशन अराइज कर रहा था। इसके अलावा ट्राइकोमोनास वेजिनेलिस, वो वाला भी मिल रहा था जो वेजाइनल पैरासाइट था वुमेन्स के अंदर, और कौन सी डिजीज कोज कर रहा था, ल्यूकेरिया, जिसमें ब्लीडिंग होने लग जाती थी। और ट्राइकोनम्फा भी था जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन से कर रहा था इंटेस्टाइन में, किसके इंटेस्टाइन में, टर्माइट्स की और कॉकरोच के इंटेस्टाइन के अंदर मिलने लग रहा था। तो ये सारे डिजीज कोजिंग है। और साथ साथ में लीशमैनिया में जो ब्लैक फीवर है या काला जार जिसको बोलते हैं, उसके सिम्टम्स याद करने हैं कि फीवर होने की कंडीशन है, वेट लॉस, स्वेलिंग होने लग जाएगी लीवर में, स्प्लीन रीजन में भी, और भूख लगना बंद हो जाएगी, तो loss of appetite, skin darkening होने लग जाएगी, स्किन की डार्कनिंग होने लग जाएगी और डायरिया कंडीशन भी अराइज हो जाती है लीशमैनिया वाले केस में, पैरासिटिक फॉर्म है। उसके अलावा ट्रेपेनोसोमा है, उसके अंदर क्या क्या सिम्टम्स कंडीशन है, फीवर वाली कंडीशन देखने को मिलेगी, हेडेक, एंजाइटी, स्लीपीनेस, स्वेटिंग, ये सारे फीचर देखने को मिलेंगे किसके अंदर, स्लीपिंग सिकनेस में, ट्रेपेनोसोमा गैम्बियंस के अंदर। और ये दोनों ही लीशमैनिया भी और ट्रेपेनोसोमा भी दोनों ही कैसे हैं, डाइजेनेटिक पैरासाइट है, कि दोनों को कितने होस्ट चाहिए सर्वाइव करने के लिए, टू होस्ट चाहिए। लीशमैनिया में दोनों में एक तो होस्ट कौन है ही है कॉमन, ह्यूमन, कि लीशमैनिया काला आजार करेगा ह्यूमंस में, ट्रेपेनोसोमा स्लीपिंग सिकनेस करेगा ह्यूमंस में। तो एक तो होस्ट कौन है दोनों में, ह्यूमन। दूसरा लीशमैनिया के अंदर जो कैरियर है एक इंडिविजुअल से दूसरे ह्यूमन के अंदर, दूसरे इंडिविजुअल में ट्रांसमिट कौन करने का काम करेगा, कैरियर का कौन काम करेगा, सैंड फ्लाई लीशमानिया वाले केस में, या फेलोबोटोमस बोलते हैं इसको। और ट्रेपेनोसोमा कैम्बियन जो स्लीपिंग सिकनेस है उसको फैलाने में कौन रोल प्ले करता है, कौन सा कैरियर रहता है उसके अंदर, कौन सी मॉस्किटो, कौन सा ऑर्थ्रोपोड्स, सीसी फ्लाई ग्लोसिना, तो वो इनको फैलाती है। जबकि ये गियार्डिया है वो तो सिंपली कैसे कॉन्टेमिनेटेड जो फूड या वाटर इनटेक कर रहे हैं उससे फैल जाएगा। ट्राइकोमोनास वेजाइनल पैरासाइट है, ट्राइकोनम्फा सिम्बायोटिक एसोसिएशन से वो करता है। तो ये सारे मेन याद करने। और एक प्रोटीरोस्पंजिया है, और इनमें भी मोड ऑफ रिप्रोडक्शन तो कौन सा ही फॉलो हो रहा है, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही फॉलो होएगा, सिंपली कैसे बाई बाइनरी फिजन वही फॉलो हो रहा होता है। और ये लीशमैनिया वगैरह इनमें बाइनरी फिजन एक्चुअली में कौन सा होता है कि इनकी ऐसे बॉडी है तो इनमें कौन सा बाइनरी फिजन हो रहा होता है, लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन, कि ये पार्ट अलग डिवाइड हो गया, ये पार्ट अलग डिवाइड हो गया, तो लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन इनके अंदर टेक प्लेस करता है। आउटर बॉडी किससे कवर्ड रहेगी, पेलिकल से कवर्ड मिलेगी। और फ्लैजिलेटा मैस्टिगोफोरा इसको ग्रुप बोल ही क्यों रहे हैं कि लोकोमोटरी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग ये डिस्क्राइब हैं, क्लासीफाइड हैं, तो इनके अंदर किसकी प्रेजेंस मिलेगी, as a locomotory structure thread like structure मिलेगा, फ्लैजिला की प्रेजेंस मिलेगी। और इनकी फ्री लिविंग फॉर्म्स भी हैं और पैरासिटिक फॉर्म्स भी हैं, ठीक है। तो ये मैस्टिगोफोरा या फ्लैजिलेटा है। इसके अलावा जो पहला पढ़ा था कौन सा, सार्कोडीना या राइजोपोडा ग्रुप था, तो वो भी फ्री लिविंग फॉर्म्स थी या पैरासिटिक फॉर्म्स थी। और मेन लोकोमोटरी स्ट्रक्चर उनके अंदर की किसकी फॉर्मेशन थी, पोड जो भी फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बन रहा था, सूडोपोडिया की फॉर्मेशन थी। बॉडी या तो नेक थी या उनमें सेल से कवर्ड मिल रही थी, हार्ड स्ट्रक्चर से कवर्ड मिल रही थी। और रिप्रोडक्शन कैसे ही कर रहा था, एसेक्सुअली तो बाइनरी फिजन से ही कर रहा था, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फॉर्म उनके अंदर भी एब्सेंट थी। तो ये रिप्रोडक्शन वाला तो दोनों में कॉमन फीचर है कि दोनों में ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही हो रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है, और ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मेनली कैसे हो रहा है, बाइनरी फिजन से टेक प्लेस कर रहा है। और मेन मेंबर्स कौन कौन थे इसके, कि एक तो कौन था अमीबा, जिसके अंदर फिंगर लाइक सूडोपोडिया बनता है और जिसको क्या बोल देते हैं, लोबोपोडिया बोल देते हैं। वो किसमें हेल्प कर रहा है, वो लोकोमोशन में हेल्प कर रहा है। और किसमें हेल्प कर रहा है, फूड वैक्यूल बनाता है वो, फूड वैक्यूल जिसमें वो किसको कैप्चर करते हैं, किसी भी प्रे को कैप्चर करते हैं, अपने फूड सोर्स को कैप्चर करते हैं उस फूड वैक्यूल बना के। तो वो सूडोपोडिया काम कर रहा था। उसके अलावा जो पैरासिटिक फॉर्म्स थी उसमें मेन कौन था, एंटमीबा हिस्टोलिका, वो इनकी मेन पैरासिटिक फॉर्म्स थी, जो कौन सी डिजीज कोज कर रही थी, अमीबिक डिसेंट्री।
और मेनली ये इन्फेक्शन कैसे फैल रहा था? कॉन्टेमिनेटेड फूड का कंजम्पशन करें या वाटर कंजम्पशन करें। तो इसमें ये एंटामीबा हिस्टोलिका है जो कॉन्टेमिनेटेड फूड एंड वाटर से फैल रहा है, और इसके अंदर कौन सा था? गियार्डिया, वो भी कैसे फैल रहा था? कॉन्टेमिनेटेड फूड एंड वाटर से फैल रहा था। तो एंटामीबा हिस्टोलिका अमीबिक डिसेंट्री करेगा, इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन करेगा, तो किससे फैलेगा? कॉन्टेमिनेटेड फूड एंड वाटर से। अच्छा, उसके बाद एंटामीबा जिंजिवैलिस था, वो पायरिया के इन्फेक्शन को और ज़्यादा इंक्रीज करने में रोल प्ले कर रहा था। ब्लीडिंग इंक्रीज हो जाएगी गम्स रीजन में, जो अपने मसूड़े हैं उसके अंदर। और मेन उस पायरिया को कोज कौन कर रहा था? ट्राइकोमोनास टाइनेक्स। इसके बाद था एंटामीबा कोलाई। तो एंटामीबा कोलाई था वो कहाँ मिल रहा था? कोलोन रीजन में, इंटेस्टाइन के कोलोन रीजन में। उसके अलावा एक्टिनोफ्रीस, वो सन एनिमल क्यूल्स भी बोलते हैं उसको, और उसके जो सूडोपोडिया हैं वो किससे सपोर्टेड रहते हैं? हार्ड एक्जियल फिलामेंट से, और उनको क्या बोल देते हैं? एक्जोपोडिया। तो ये दो मेन क्लासें हैं जो लोकोमोटरी ऑर्गन्स के अकॉर्डिंग डिस्क्राइब हैं प्रोटोजोआ की, राइजोपोडा एंड फ्लैजिलेटा।